बंदू के खामोश है तोप चुप है मिसाइलों का मुख बंद कर दिया गया है गाजा मातम वाली शांती में टूप गया है क्या होगा चार दिन बाद गाजा पूरी तरह मटिया मेट या सीज़ फायर बचा लेगा गाजा की जान सीज़ फायर टूटा तो गाजा का 24 घंटे में सफाया इन सारे सवालों का जवाब डिटेल में आपको दिखाएंगे क्योंकि इन सवालों का जवाब गाजा में अटकी 240 बंधकों की सुरक्षिक रिहाई में है हमास ने बंधकों को छोड़ने के एवज में ही सीज़ फायर की गैरेंटी ली है बंधकों की रिहाई की गिंती शुरू हो गई है सबसे पहले जानते हैं बंधकों की रिहाई का प्लैन क्या है डील के तहट चार दिन तक कोई जग नहीं होगी लेकिन इस बीच हमास 50 बंधकों को रिहा करेगा इनमें महिलाएं और 19 साल से कम उम्र के बच्चे हैं इसके बदले में इसरैल 150 फिलस्तिनी महिलाओं और बच्चों को छोड़ेगा मतलब एक बंधक के बदले इसरैल को फिलस्तिन के त heat को अपनी जेलों के रिहा करना होगा इसरैल या हमास ने दोनों और से रिहा होने वालों की कोई लिस्ट जारी नहीं की है लेकिन पहले जत्थे में जो 13 बंधक रिहा हो रहे हैं उन लोगों के परिजनों से इसरेल की सरकार ने संपर किया है हमास ने 7 अक्टूबर से 240 नागरीकों को बंधक बना रखा है हमास ने बहुत सोची समझी साधीश्ट के तहट बंधक संकट पैदा किया है हमास बंधकों के बदले इसरेल से कड़ा सौधा कर रहा है लेकिस सवाल है कि इसरेल के पास क्या मजबूरी है या बंधकों के रिहाई होते ही इसरेल गाजा को मिट्टी में मिला देने के प्लैन पर काम कर रहा है इस सवाल का जवाब इसरेल के एक्शन ने दिखाएंगी उसके पहले सीजफ़ायर वाली डील कहीं चीथरे-चीथरे होकर हवा में बिखर न जाये उसके लिए हमास इसरेल ने कैसी डील की है इसके डिटेल देखिए ये सीज़ फाय सिर्फ चार दिन के लिए ही रहेगा सुबह साथ बजे से शाम चार बजे के बीच बंधकों को छोड़ा जाएगा हर दिन तेरा बंधक रिहा किये जाएगे इसरेल ने एक बयाद जारी कर बताया कि इसके बाद अतिरीक्त दस बंधकों की रहाई पर सीज़ फायर एक दिन और बढ़चाएगा मतलब पांच दिनों में कुल साथ बंधकों को छोड़ने का सौधा हुआ है इसके बाद 180 बंधकों के लिए हमास इसरेल के बीच कौन सा समझोता होगा ये अब तक तैय नहीं है इसके अलावा हर दिन 200 ट्रक गाजा पट्टी में आ जा सकेंगी इन ट्रकों में मानुए और चिकित्सी ये सहायता होगी हर दिन इंधन लेकर चार्ट ट्रक भी गाजा में आएंगे खाग से पन्नवाली डिल जमीन पर कैसे उतरेगी इसकी कम्प्लीट जानकारी इसरेल के परधानमंत्री के सलाहकार से सुनिये बंधकों को लेकर डील की पटकता अमेरिका ने लिखी है जिसे कातर की मध्यस्तता में जमीन पर उतारा जा रहा है हमास बंधकों को छोड़कर सिर्फ इसरेल का तराउन ही दूर कर रहा है अर्जंटीना ब्रिचेन चीली फ्रांस जर्मनी पोचुगर स्पेन थाइलेड और अमेरिका जिसे देशों का तनाव भी कम होगा क्योंकि इन सारे देशों के नागरिक भी 240 बंधकों में श्रामिल हमास के पास 5 दिनों के बाद भी 180 बंधक बचे रहेंगे हमास चाहता है कि इसरेल सवी फिलस्तिनी खैदियों को रहा करें और इसरेल चाहता है कि सारे 240 बंधकों को रहा करो फिलस्तिनी प्रिजनर्स सोसाइटी के मताबिक इसरेल ने 22 नौमबर तक 7200 लोगों को हिरास्त में रखा है जिन में 88 महिलाएं और 250 बच्चे हैं इसरेल ने एक लिस्ट जारी की है जिसमें 300 फिलस्तिनीों की जो रहा होंगे उनको काबिल माना है इन में से जादातर की उम्र 19 साल से कम है और उनके खिलाफ कोई संगीन अपराद भी दर्ज नहीं है हमास नौन मिलिटरी लोगों को रहा कर रहा है और बदले में इसरेल वेसे कैदियों को जिनके खिलाफ आतंकी कारवाई के केस दर्ज नहीं है आपके जहन में ये भी सवाल उच रहा होगा कि दोनों जानी दुश्मन सीजफायर के लिए तैयार कैसे हुए क्या मजबूरी रही लिहासा सीजफायर के लिए हमास और इसरेल क्यों रेडी हुए है इसके डिटेल देखनी बहुत जरूरी है क्योंकि इस रेडी होने में दुफान के पहले की खामोशी दिखती है वजह नमबर एक डेड़ महीने के बाद भी बंदकों के रहाई नहीं होने के बाद इनके परिजन विरोध परदर्शन के लिए सड़क पर उतर आए है वजह नमबर दो इसके अलावा गासा में हर दिन खराब होती मानवी स्थिती के चलते इसरेल पर अंतराश्डिये दबाओ भी बढ़ रहा है वजह नमबर तीन तेईस लाक के अबादी वाली गासा पट्टी में सत्रा लाक लोग इस्थापित हो गए हैं वजह नमबर चार इसके अलावा शेतर में मौजूद 36 में से किवल 10 अस्पताल ही फिलहाल काम कर रहे हैं इसरेल सीजफाइर के लिए माना क्योंकि बंधकों में विदेश भी हैं और गासा में भयंकर मानवी संकट पैदा हो गया है लेकिन हमास सिजफाइर के लिए क्यों रिडी हुआ चानकारों का माना है कि हमास फिर से संगटित होने के लिए किसी भी युद्विराम का इस्तमाल करना चाहता है कहा जा रहा है कि हमास धीरे धीरे इसरेल की जेलों में बंद और अधिक कैदियों को रिहा करने की मांग करके युद्ध विराम बढ़ाने की कोशिश कर सकता है लेकिन इसरेल इस मुहने पर आकर जवाबी कारवाई नहीं रोकना चाहेगा इसरेल के तीन मकसद अभी पूरे नहीं हुए हैं जिसके लिए उसने हमास को जड़ से मिचाने के खस्म खाई है सीज़ फायर के बाद क्या होगा पहली सौगंद इसरेल का पूरे उत्री गाजा पर कब्सा अब तक बाकी है दूसरी सौगंद गाजा के दक्षन में खान यूनिस शहर पर अब भी कब्सा बाकी है तीसरी सौगंद हमास के अंती मातंकी के जिन्दा रहने तक युद जारी रहेगा मैसेज लाउड एंट क्लियर है कि संगश वीराम के बाद भी इसरेल नहीं रुकेगा इसरेल इस बीच खुद पर कंट्रोल कर किनारे खड़ा रहेगा कि कब इन बंधकों को भी छुड़ाया जाए और कब गाजा का आउपरेशन खत्म किया जाए सेजस फायर के दौरान ना तो कोई आटैक होगा ना ही मिलिटरी मुव्मिंट होगा सेजस फायर के दौरान हर दिन इसरेल सुवा दस से शाम चार वज़े तक हवाई यातायात रोक देगा इसरेली सेना गाजा में ना तो कोई हमला करेगी और ना ही किसी को गिरफतार करेगी इसरेल डिफन्स फोर्स यानि आई डिफ इस वक्त गाजा में मौझूद है टैंकों की पहरेदारी गाजा से हचाई नहीं गई है क्योंकि जमीनी हकिकत ये है कि ना तो हमास को इसरेल पर पूरा भरोसा है कि सारे बंधकों को सुरक्षित रिहा करेगा ना हमास को भरोसा है कि इसरेल सीस फायर का उलंगन नहीं करेगा यानि दोनों सीस फायर में तब तक बंधे हैं जब तक उनकी मांगे पूरी होती रहेंगी इसरेल का ताजा बयान है कि सीजफायर के बाद घाजा से लेकर गातर तक हमास के एक कातंकी को चुन चुन कर मारा जाएगा हमास इस्रेल की सेलान को सुन चुका है और हमास ये भी जता चुका है कि उसे जब भी मौका मिलेगा वो इस्रेल पर 7 अक्टूबर जैसे क्रूर हमले करेगा जाहिर है दुश्मनी के बीच सिर्फ सीज़ फायर आया है और वो भी बिना भरोसे वाला सीजफायर के बाद क्या होगा युद्ध का गोला सिर्फ टैंक में रखकर बटन आफ किया गया है किसी हुए वक्त ग्रीन बटन ओन हो सकता है हमास और इसरेल के बीच पहली बाद सीजफायर नहीं हुआ है और इसके पहले वी सीजफायर हुए है लेकिन वो भी बिना भरोसे वाले ही रहे ये बात दिगर है कि इस जंग में ये सीज़वायर पहली बार हुआ है इस बार का सीज़वायर गाजा को संपूर्ण रुप से तबाह होने से कितने दिन या कितने घंटे बचा पाएगा कहपाना बहुत मुश्किल है क्योंकि युद्ध मैदान में परिस्थितियां हर पल बदल रही है